नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Railway Group D 2021 exam के लिए। ये सभी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जनरल साइंस के। जनरल साइंस जो रहता है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है Group-D Exam के लिए। 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरल साइंस से Group-D Exam में। तो ये जो रहेगी एक सीरीज़ का एक पार्ट रहेगा। हमने जनरल साइंस की एक सीरीज़ स्टार्ट करी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया गया है, साथ ही उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी मिल जाएगा। तो ये जो वीडियो रहेंगी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी आपके एग्जाम के लिए, तो आप इनको ज़रूर देखें। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, what is the name of the test of HIV virus. तो एचआईवी वायरस जो होता है उसका जो टेस्ट करा जाता है उसका क्या नाम होता है। अब एचआईवी वायरस जो होता है ये किस कारण का होता है, तो एड्स जो बीमारी होती है उससे रिलेटेड होता है एचआईवी वायरस। अब अगर एचआईवी का टेस्ट कराया जाता है तो उसका क्या नाम रहेगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा एलिजा टेस्ट। तो एलिजा टेस्ट जो होता है ये पता लगाने के लिए किया जाता है एड्स बीमारी का। जो एचआईवी वायरस होता है उसका पता लगाने के लिए एलिजा टेस्ट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following make tissue in the body. तो हमारी बॉडी में जो टिश्यूज होते हैं उनको जो बनाने का काम होता है वो किसका होता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रोटीन। तो प्रोटीन जो होते हैं ये बनाते हैं टिश्यूज को हमारी बॉडी में, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एग्जाम्स के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the essential element for the manufacturing of bone and teeth. तो बेसिक क्वेश्चन रहता है, आपको पता होगा हमारी हड्डियां होती हैं और हमारे जो दांत होते हैं उनको बनाने में जो एसेंशियल एलिमेंट होता है वो कौन सा होता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो कैल्शियम और फॉस्फोरस जो होता है इन दोनों का मिलके बना होता है हमारी बॉडी में हड्डियां और हमारे दांत। तो ये दोनों जो होते हैं मेन कंपोनेंट होते हैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए, हड्डियों के लिए और टीथ के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, purification of water is done by which element. तो वाटर जो होता है, पानी जो होता है, उसका जो प्योरिफिकेशन करा जाता है तो उसमें कौन सा एलिमेंट होता है जो कि यूज करा जाता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा क्लोरीन। क्लोरीन जो होता है ये यूज करा जाता है प्योरिफिकेशन के लिए वाटर में। अगर आपके यहाँ आरओ लगे होंगे तो उसमें क्लोरीन की जो लेड होती है वो पड़ी होती है जो कि प्योरिफिकेशन का काम करती है वाटर का। तो आपको ध्यान रखना है कि वाटर प्योरिफिकेशन में क्लोरीन का यूज करा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, dioptre is a SI unit of power of dash. तो डायप्टर जो होती है वो एसआई यूनिट होती है पावर ऑफ किसकी, तो हमारा आंसर हो जाएगा लेंस। तो पावर ऑफ लेंस जो होती है उसकी अगर एसआई यूनिट पूछी जाए आपसे तो वो हो जाएगी डायप्टर। डायप्टर जो होती है ये पावर ऑफ लेंस की एसआई यूनिट रहेगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात और रहेगी कि हमने हायरिंग स्टार्ट करी है HVS Studies के लिए, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो HVS Studies के साथ काम करने में तो आप H V S studies official at the rate Gmail dot com पर हमको मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which gas leak occur in the Bhopal gas scandal 1984? तो भोपाल गैस स्कैंडल जो हुआ था 1984 में, ये कौन से गैस के कारण हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट। मिथाइल आइसोसाइनेट जो है इस गैस की वजह से भोपाल गैस स्कैंडल जो है ये हुआ था 1984 में। और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी थी भोपाल गैस स्कैंडल की जो कि हुई थी 1984 में। आपको ईयर भी याद रखना है कि 1984 में भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which vitamin is considered to be a hormone? तो कौन सा विटामिन होता है जिसको कि हार्मोन माना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन डी। तो विटामिन डी जो होता है इसको हार्मोन भी माना जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इस टाइप के क्वेश्चंस जो होते हैं ये काफी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो विटामिन डी को हार्मोन भी बोला जाता है। Which of the following hormone is called life saving hormone? तो कौन सा हार्मोन होता है जिसको कि लाइफ सेविंग हार्मोन भी बोला जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो हमारा आंसर हो जाएगा एड्रेनल। एड्रेनल या फिर एड्रेनल हार्मोन जो होता है इसको लाइफ सेविंग हार्मोन के नाम से जाना जाता है। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट रहता है और ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा भी जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which disease is caused by the bite of a mad dog? तो अगर कोई पागल कुत्ता किसी व्यक्ति को काट लेता है तो वो कौन सी बीमारी होती है जो कि ट्रांसफर करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हाइड्रोफोबिया। तो हाइड्रोफोबिया जो डिसीज होती है ये परेशानी स्टार्ट हो जाती है अगर कोई कुत्ता जो होता है, अगर कोई डॉग जो होता है वो बाइट कर लेता है, अगर कोई मैड डॉग बाइट करता है तो उसकी वजह से हाइड्रोफोबिया बीमारी होती है। Which of the following causes yellow colour of leaves? तो जो लीव्स होती हैं उनका आपने कलर देखा होगा, उनका कलर येलो भी हो जाता है। तो ग्रीन तो होता ही है, लेकिन कभी-कभी आप देखेंगे वो जब सूखने लगती हैं तो उनका कलर हल्का सा येलोइश हो जाता है। तो वो जो येलोपन आता है लीव्स में वो किस कारण की वजह से आता है, किस चीज़ की प्रेजेंस की वजह से आता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कैरोटिन। कैरोटिन जो होता है उसकी प्रेजेंस की वजह से हल्का सा येलोपन जो होता है लीव्स में वो देखने को मिलता है। तो आपको ध्यान रखना है जो येलोइशपन होता है लीव्स का वो होता है कैरोटिन की वजह से। The colour of urine is yellow due to the presence of. अब अगर हम यूरिन की बात करें तो हमारा जो यूरिन होता है उसमें आप देखते होंगे हल्का सा येलोपन होता है। तो वो जो येलोइशनेस होती है यूरिन में वो किस कारण से होती है, किस चीज़ की प्रेजेंस की वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूरोक्रोम। तो यूरोक्रोम जो होता है ये प्रेजेंट होता है यूरिन में, जिसकी वजह से जो हमारा यूरिन होता है वो येलो कलर का होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following hormone is called emergency hormone? तो कौन सा हार्मोन होता है जिसको कि इमरजेंसी हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एड्रिनल। एड्रिनल हार्मोन जो होता है इसको इमरजेंसी हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। और अभी हमने पीछे ही क्वेश्चन डिस्कस करा था कि कौन सा हार्मोन होता है जिसको कि लाइफ सेविंग हार्मोन भी बोला जाता है। तो लाइफ सेविंग हार्मोन भी बोलते हैं एड्रिनल हार्मोन को और इमरजेंसी हार्मोन भी बोलते हैं एड्रिनल हार्मोन को। तो ये आपको ध्यान रखना है, दोनों इंपॉर्टेंट रहते हैं और दोनों एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in plant body by which the water and mineral are transported. तो प्लांट जो होता है, प्लांट बॉडी जो होती है उसमें जो वाटर और मिनरल्स ट्रांसपोर्ट करे जाते हैं, जैसे कि रूट हो गया, स्टेम हो गया, सब पार्ट्स तक जो वाटर और मिनरल पहुंचाया जाता है वो किसके द्वारा ट्रांसपोर्ट करे जाते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा जाइलिम। जाइलिम जो होता है ये ट्रांसपोर्ट करता है वाटर और मिनरल्स को प्लांट बॉडी में। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में 100% मिलेगा। तो आप इसको जरूर ध्यान रखें कि जाइलिम जो होता है ये वाटर और मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करता है पूरी प्लांट बॉडी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the requirement for photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो होता है उसमें किन किन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है, जरूरत होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो ये चार चीजें होती हैं जिनकी जरूरत होती है फोटोसिंथेसिस के लिए। एक होती है कार्बन डाइऑक्साइड, एक होता है वाटर एच टू ओ, एक होता है क्लोरोफिल जो कि ग्रीन कलर जो कि ग्रीन कलर के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है लीव्स की, या हम इसको बोल सकते हैं क्लोरोप्लास्ट जो होता है वो रेस्पॉन्सिबल होता है ग्रीन कलर के लिए। फिर चौथी चीज जो होती है वो रहती है सनलाइट, धूप जो होती है वो चौथी चीज होती है। तो ये चार चीजें होती हैं जिनकी जरूरत होती है फोटोसिंथेसिस के लिए। चारों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती हैं और इनके बिना जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है वो कंप्लीट नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following protein is present in hair. तो हमारे जो बाल होते हैं उनमें कौन सा प्रोटीन होता है जो कि प्रेजेंट होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा केराटिन। केराटिन जो होता है ये एक प्रोटीन होता है जो कि प्रेजेंट होता है हमारे बालों में। और ये जो क्वेश्चंस होते हैं जो हमारी बॉडी से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, जो बायोलॉजी रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, वो ग्रुप डी में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ह्यूमन बॉडी रहेगी और प्लांट बॉडी जो रहेगी उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से तैयार करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Blood group was discovered by whom. तो ब्लड ग्रुप जो होते हैं उसकी जो खोज करी गई थी, डिस्कवरी करी गई थी, ये किसके द्वारा करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा लैंडस्टेनर। लैंडस्टेनर जो है इनके द्वारा खोज करी गई थी, डिस्कवरी करी गई थी ब्लड ग्रुप की। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है कि सर्कुलेशन ऑफ ब्लड जो बताया गया था वो किसके द्वारा बताया गया था? तो वो रहेंगे विलियम हार्वे। विलियम हार्वे के द्वारा बताया गया था सर्कुलेशन ऑफ ब्लड के बारे में, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is known as the blood bank of the body. तो blood bank of the body मतलब हमारी बॉडी का जो ब्लड बैंक होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्प्लेन। स्प्लेन जो होता है ये ब्लड बैंक होता है हमारी बॉडी का, हमने आपको पहले भी बता रखा है। इसमें जो एक्स्ट्रा ब्लड होता है वो स्टोर हो जाता है और जब हमारी बॉडी में ब्लड की कमी होती है तो स्प्लेन जो होता है ये ब्लड को रिलीज करता है और जिससे कि जो हमारी कमी है ब्लड की बॉडी में उसको पूरा करा जा सके। तो ये आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Insulin is secreted by which part of the body. तो इंसुलिन जो होता है ये कौन सी बॉडी के पार्ट के द्वारा सिक्रीट करा जाता है या कौन सा बॉडी का पार्ट होता है जो कि फॉर्म करता है इंसुलिन को हमारी बॉडी में? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेनक्रियास। तो पेनक्रियास जो हमारा बॉडी का पार्ट होता है जो कि किडनी के अराउंड, जो कि किडनी के करीब प्रेजेंट होता है, यही रिस्पॉन्सिबल होता है इंसुलिन फॉर्मेशन के लिए। और जो हमारी बॉडी में जो डायबिटीज़ की परेशानी होती है वो इसकी वजह से ही होती है। इंसुलिन का जब सिक्रीशन कम हो जाता है या ज़्यादा हो जाता है उसकी वजह से डायबिटीज़ की परेशानी होती है। तो पेनक्रियास जो होता है यही सिक्रीट करता है इंसुलिन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, World AIDS Day is observed on. अगर वर्ल्ड एड्स डे की बात करी जाए जो कि एचआईवी वायरस की वजह से होता है, तो वर्ल्ड एड्स डे जो होता है हर साल कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1 दिसंबर। हर साल 1 दिसंबर को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड एड्स डे को। How long does it take sunlight to reach earth? तो ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। सूरज की किरणें जो होती हैं वो अर्थ तक पहुंचने में कितना टाइम लगाती हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 8 मिनट 20 सेकंड। तो 8 मिनट 20 सेकंड लगता है सूरज से सनलाइट को पहुंचने में अर्थ तक। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये जो नंबर रहेगा, ये जो ये जो टाइम रहता है ये आप ज़रूर नोट करें और इसको आप रिवाइज करते रहें, इसको आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जिनके ऊपर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी सेपरेट वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके सारी प्लेलिस्ट देख सकते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी आपके Group-D Exam के लिए। साथ ही उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है। और दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हैं, अगर आपको नॉलेज है पढ़ाई से रिलेटेड, पढ़ाने की नॉलेज है आप, तो आप हमको मेल कर सकते हैं, आप हमारे साथ मिलकर काम कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी रहेगी H V S studies official at the rate Gmail dot com. आप हमको मेल करें और जो आपके मेन सब्जेक्ट्स रहेंगे आप उनको भी हमको बता सकते हैं। तो आप ये सब चीज़ें जो है हमको प्रोवाइड करा सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। धन्यवाद दोस्तों।